Hello everyone, my name is Shivansh Gaur और स्वागत है आपका मेरे चैनल पे जिसका नाम है biological. इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया था प्रोकैरियोटिक cell का एक जनरल स्ट्रक्चर, जिसमें हम लोगों ने देखा था कि भाई प्रोकैरियोटिक सेल्स कौन कौन से सेल्स होते हैं या कौन कौन से ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि प्रोकैरियोटिक होते हैं। तो इसमें हम लोगों ने देखा था क्या क्या होते हैं। एक होता है क्या, माइको प्लाज्मा, बैक्टीरिया। मेनली कौन से ऑर्गेनिजम्स आते हैं प्रोकैरियोटिक्स में, बैक्टीरिया। फिर हम लोगों ने देखे थे क्या, P P L O. What are P P L O? Pleuro pneumonia like organisms, ये हम लोगों ने देखा था लास्ट वीडियो में। तो इसमें आते हैं पी पी एल ओ आते हैं, और इसमें क्या आता है, साइनो बैक्टीरिया, जिसको हम लोग ब्लू ग्रीन एल्गी भी बोलते हैं। तो these are some of the micro organisms जो कि किसमें आते हैं, प्रोकैरियोट्स में आते हैं, और इनका एक जनरल स्ट्रक्चर क्या होता है वो हम लोगों ने देख लिया था। अब आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग ये देखेंगे कि ये जो बैक्टीरिया होता है which comprises the major of the prokaryotic cells, जो प्रोकैरियोटिक सेल्स होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा अगर कोई अबंडेंट है इस पूरे वर्ल्ड में, they are bacteria. तो अब हम लोग ये देखेंगे कि जो बैक्टीरिया होता है उसका cell स्ट्रक्चर कैसा होता है, और उसके cell स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं cell envelope. क्या बोलते हैं, cell envelope होता है। और इस एनवेलप में क्या क्या चीज़ें होती हैं, कौन कौन सी लेयर्स होती हैं एंड it's modification, और उसमें क्या क्या modifications होते हैं जो कि अलग अलग फंक्शंस को करते हैं। तो अगर हम लोग cell envelope की बात करें जो कि मेजॉरिटी ऑफ बैक्टीरिया, जो कि बैक्टीरिया में और प्रोकैरियोटिक सेल्स में पाया जाता है, तो ये तीन लेयर का बना हुआ था। It is made up of three layers and it is very chemically complex. It is chemically complex, काफ़ी कॉम्प्लेक्स होता है ये cell envelope जो होता है। It is a very chemically complex structure and also it is made up of three layers, जिसमें से जो आउटर मोस्ट लेयर होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, glycocalyx. It is called glycocalyx. और ये क्या हो गई, outer most layer. It is the outer most layer, glycocalyx is the outer most layer. फिर उसके बाद आती है सेकंड नंबर पे, from outer most to middle layer जो होती है, that is हमारी क्या है, cell वॉल। क्या होती है भाई, cell वॉल। फिर उसके बाद आती है हमारी जो इनर मोस्ट होती है, इनर मोस्ट लेयर जो होती है उसको हम लोग बोलते हैं क्या, प्लाज्मा membrane. तो अगर हम लोग cell envelope की बात करें तो cell envelope किससे मिलके बना है? इन तीनों लेयर्स से मिलके बना है, जिसमें आउटर मोस्ट लेयर क्या है? ग्लाइकोकैलिक्स, बीच वाली लेयर क्या है? Cell wall, and the third layer is plasma membrane. अब ये जो हमारी ग्लाइकोकैलिक्स है, ये जो हमारा ग्लाइकोकैलिक्स है, जो आउटर मोस्ट लेयर है, ये एक लूज शीथ के फॉर्म में भी हो सकता है या फिर ये एक टाइट कैप्सूल के फॉर्म में भी हो सकता है। तो when it is present in the form of loose sheath, जब ये लूज शीथ के फॉर्म में होता है तो हम इसको बोलते हैं स्लाइम लेयर। क्या बोलते हैं? Slime layer. जब ये लूज शीथ के फॉर्म में होता है then it is called slime layer. और जब ये टाइट कैप्सूल के फॉर्म में होता है, जब ये टाइट कैप्सूल के फॉर्म में होता है तो हम इसको बोलते हैं क्या? कैप्सूल। क्या बोलते हैं? कैप्सूल। तो ये जो हमारे आउटर मोस्ट ग्लाइकोकैलिक्स है, जो ये आउटर मोस्ट होती है पहली बात तो, दूसरी बात ये कि ये लूज शीथ के फॉर्म में होती है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं? Slime layer. और अगर ये टाइट कैप्सूल के फॉर्म में होती है then it is called capsule. और इसके बाद अगर हम लोग बात करें सेकंड लेयर की, जिसका नाम क्या होता है? cell wall. तो जो cell वॉल होती है it is mainly made up of mainly it is made up of a polymer जिसका नाम होता है पेप्टाइडो ग्लाइकैन। क्या नाम होता है? Peptidoglycan. Peptidoglycan is a polymer जिसमें बहुत सारी आइडेंटिकल सब यूनिट्स होती हैं और ये आइडेंटिकल सब यूनिट्स में शुगर डेरिवेटिव्स भी होते हैं, जिसमें से मेनली अगर दो शुगर डेरिवेटिव्स की अगर हम लोग बात करें तो they are called N A G. एक होता है एन ए जी जिसका नाम होता है एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन, एक का नाम होता है एन एसिटाइल ग्लूकोसामीन, और दूसरा जो शुगर डेरिवेटिव्स होता है शुगर डेरिवेटिव होता है उसका नाम होता है N acetyl muramic acid. It is called N acetyl muramic acid. तो जो हमारी सेकंड लेयर है जिसका नाम क्या है? Cell wall. It is mainly made up of, cell wall में और भी कंपोनेंट्स होते हैं बट मेनली जो कंपोनेंट प्रेजेंट होता है उसका नाम क्या होता है? पेप्टाइडोग्लाइकन। पेप्टाइडोग्लाइकन क्या है? एक पॉलीमर है जिसमें बहुत सारी आइडेंटिकल सब यूनिट्स होती हैं and this sub units comprises of two sugar derivatives. इसमें दो तरीके के शुगर डेरिवेटिव्स होते हैं, एक का नाम होता है N A G that is N acetyl glucosamine और दूसरे का नाम होता है एन एसिटाइल म्यूरामिक एसिड।
Now based on the thickness of this peptidoglycan layer, ये जो पेप्टाइडोग्लाइकैन लेयर होती है इसकी जो थिकनेस होती है उसके बेसिस पे हम लोग डिफर करते हैं दो तरीके के बैक्टीरिया को। एक होते हैं ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, दूसरे होते हैं ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया। अब ये ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव इनको क्यों बोला जा रहा है? इसलिए बोला जा रहा है क्योंकि इनको इस तरीके से डिफर करने का जो प्रोसीजर था, this was developed by a scientist जिनका नाम था क्रिश्चियन ग्राम। इन्होंने दो तरीके के बैक्टीरिया को अलग अलग किया on the basis of the thickness of this peptidoglycan layer. जो थिक, जिन बैक्टीरिया में ये लेयर थिक होती है उनमें ग्राम स्टेन होता है, और जब ये थिक होती है तो इसमें ग्राम स्टेन होता है, और ये स्टेन कैसा होता है? पर्पल कलर का होता है। कैसा होता है? पर्पल कलर का होता है। और जिनमें ये पेप्टाइडोग्लाइकैन लेयर थिन थी उनमें ये ग्राम स्टेन नहीं होता है, और इनमें जो जिस कलर का हमें बैक्टीरिया दिखाई पड़ता है वो होता है रेड और पिंक। तो जो बैक्टीरिया ग्राम स्टेन को रिटेन करते हैं वो किस कलर के दिखाई पड़ते हैं? पर्पल कलर के दिखाई पड़ते हैं, और वो रिटेन करते हैं because of the thickness of the peptidoglycan layer. ठीक है, अगर आपको ग्राम स्टेनिंग के प्रोसीजर पे एक डिटेल्ड वीडियो चाहिए हो तो मैं इसका पूरा एक अलग से वीडियो बना के आपको दे सकता हूँ। अगर आपको इसमें से समझने में कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो तो you can ask me for a detail video of on gram staining. ठीक है, फिलहाल अभी हम लोगों को बस बेसिक समझना है। वो क्या है कि अगर पेप्टाइडोग्लाइकैन की लेयर थिक होती है, it retains the gram stain, ये ग्राम स्टेन को रिटेन करती है, और ये फिर हमें बैक्टीरिया किस कलर का दिखाई पड़ता है? पर्पल कलर का दिखाई पड़ता है। और अगर वो ग्राम स्टेन को रिटेन नहीं करती है तो वो किस कलर का दिखाई पड़ता है? रेड और पिंक कलर का दिखाई पड़ता है। और रिटेन क्यों नहीं कर पाता है ग्राम के स्टेन को? Because of the thinness of the peptidoglycan layer. और ये जो cell वॉल होती है बैक्टीरिया की, ये काफ़ी रिजिड स्ट्रक्चर होता है and this provides shape to the bacteria. ये शेप प्रोवाइड करती है बैक्टीरिया को और बैक्टीरिया को प्रिवेंट करती है फ्रॉम कोलैप्सिंग और बर्स्टिंग। ये ऑस्मोटिक प्रेशर को भी झेलने के लिए बैक्टीरिया को क्या करती है? स्ट्रेंथ प्रोवाइड करती है। So it prevents the bacteria from collapsing और bursting and it also gives the shape to the bacteria. तो अगर हम लोग bacterial cell envelope को एक डायग्राम बना के देखने की कोशिश करें तो हम लोग क्या देखेंगे कि ये जो सबसे बाहर वाली जो लेयर आपको दिखाई पड़ रही है, जो मैंने डॉटेड उससे बनाई है, that is known as, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, आउटर मोस्ट लेयर को क्या बोलते हैं भाई? Glycocalyx. It is known as glycocalyx.
कैलिक्स, ठीक है। फिर उसके बाद जो सेकंड लेयर होती है इसको हम लोगों ने क्या बोला था, cell वॉल। cell वॉल के लिए भी हम लोग cell वॉल के बारे में भी हम लोग काफ़ी डिटेल में अभी देख चुके हैं कि cell wall is made up of mainly made up of peptidoglycan. Glycocalyx जो होती है वो कैसी हो सकती है, ये स्लाइम लेयर भी हो सकती है और ये कैप्सूल के फॉर्म में भी हो सकती है। फिर इसके बाद हम लोग इनर मोस्ट लेयर की जब हम लोग बात करते हैं तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, cell मेम्ब्रेन। तो जब cell मेम्ब्रेन के स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो हम लोग देखेंगे कि जो यूकैरियोटिक cell मेम्ब्रेन होती है और जो प्रोकैरियोटिक cell मेम्ब्रेन होती है, इसके डिफरेंसेस, इसके स्ट्रक्चर में कोई ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं होते हैं। तो जब हम लोग यूकैरियोटिक cell मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर डिस्कस करेंगे उसी में भी प्रोकैरियोटिक cell मेम्ब्रेन का स्ट्रक्चर डिस्कस हो जाएगा। फिलहाल हम लोगों ने क्या क्या देख लिया है, ग्लाइकोकैलिक्स देख लिया है, cell वॉल देख लिया है और cell वॉल के स्ट्रक्चरल डिफरेंसेस के बेसिस पे जो हमारा ग्राम स्टेनिंग का प्रोसीजर था वो भी हम लोगों ने देख लिया है। अब हम लोगों को ये देखना है कि क्या क्या modifications होते हैं, क्या modifications होते हैं इस cell envelope में या प्लाज्मा मेम्ब्रेन में, जो कि अलग अलग प्रोसेसेस को, अलग अलग जो प्रोसेसेस होते हैं उनको करने में इनेबल करता है किसी भी bacterial cell को। तो अगर हम लोग cell envelope के पहले मॉडिफिकेशन की बात करें तो उस मॉडिफिकेशन का नाम क्या है, mesosome. And this is a modification of cell membrane. ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये इसका मॉडिफिकेशन होता है और ये कुछ इस तरीके से अंदर की तरफ इन्वेजिनेट करता है, अंदर cell के अंदर इन्वेजिनेट करता है। And this mesosome can be in the form of vesicles, it can be in the form of tubules and it can be in the form of lamella. It can be in the form of vesicles, tubules और lamella. इस तरीके के होता है। And this modification of cell membrane, this modification of the plasma membrane, जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, mesosome बोल रहे हैं, ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रोसेसेस में हेल्प करता है। If you look at some of the processes, अगर हम लोग कुछ प्रोसेसेस की बात करें जिसमें mesosome हेल्प करता है, that would be पहला cell वॉल फॉर्मेशन। ये cell वॉल के फॉर्मेशन में हेल्प करता है। ये डी एन ए के रेप्लिकेशन में भी हेल्प करता है और ये cell ये cell डिवीजन में भी हेल्प करता है। और ये किस में हेल्प करता है, रेस्पिरेशन में हेल्प करता है। ये किस में हेल्प करता है, ये सिक्रीशन में हेल्प करता है। और it also increases the surface area, ये सरफेस एरिया जो होता है प्लाज्मा मेम्ब्रेन का उसको भी बढ़ा देता है। सरफेस एरिया को क्या कर देता है, increase. It also increases the surface area. तो अगर ये एक छोटे से mesosome की अगर हम लोग बात करें, it performs various functions, बहुत सारे फंक्शंस को ये परफॉर्म कर रहा है और उनमें से कुछ कुछ फंक्शंस जो हम लोगों ने देखे हैं वो क्या क्या हैं, cell वॉल फॉर्मेशन में हेल्प करता है, डी एन ए रेप्लिकेशन में हेल्प करता है, cell डिवीजन में हेल्प करता है, रेप्लिकेशन रेस्पिरेशन में हेल्प करता है, सिक्रीशन में हेल्प करता है। It also increases the surface area of the plasma membrane. अगर हम लोग इसके एक फंक्शन की बात करें जो कि इसका क्या है, रेस्पिरेशन। अगर हम लोग एरोबिक रेस्पिरेशन जो होता है अगर उसकी बात करें, रेस्पिरेशन में जो हेल्प कर रहा है ये, इसकी वजह से इस mesosome को, सिंस हम लोग पहले से ही जानते हैं कि जितने भी आपके जो सिस्टम होता है, एंडोमेम्ब्रेनस सिस्टम होता है, जिसमें क्या आते हैं आपके मेम्ब्रेन बाउंड cell ऑर्गेनल्स आते हैं, for example mitochondria, endoplasmic reticulum, ये कुछ भी प्रेजेंट नहीं होते इन the prokaryotic cells. तो हमारे ना बैक्टीरिया में ना प्रो माइटोकॉन्ड्रिया होता है, ना क्लोरोप्लास्ट होता है, कुछ भी नहीं होता है। So there must be some other structures, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया यूकैरियोटिक cell में मेनली क्या करता है, रेस्पिरेशन करता है, एरोबिक रेस्पिरेशन में हेल्प करता है, ठीक है ना। वैसे ही इसमें भी तो रेस्पिरेशन होगा, ठीक है ना। हम लोग जानते हैं ना कि cell है तो सारे बेसिक लाइफ प्रोसेसेस तो वो करेगा ही, ठीक है ना। तो इसमें भी ना कोई ना कोई तो स्ट्रक्चर होगा जो कि रेस्पिरेशन में हेल्प कर रहा होगा, जैसे यूकैरियोट्स में क्या करता है, माइटोकॉन्ड्रिया करता है। सो that is mesosome. अगर हम लोग bacterial cell या प्रोकैरियोटिक cell की बात करें तो उसमें क्या होता है, mesosome. Mesosome is like the mitochondria of prokaryotic cell. इसके बाद अगर हम लोग कुछ स्पेशल बैक्टीरिया की बात करें, ऐसे बैक्टीरिया जो कि क्या करते हैं, क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। They are photosynthetically autotrophic. तो फोटोसिंथेटिकली ऑटोट्रॉफिक होने के लिए क्या होना चाहिए, we know that क्या होना चाहिए। हम लोग ये तो जानते हैं कि क्लोरोप्लास्ट होना चाहिए, बट हम ये भी जानते हैं कि प्रोकैरियोटिक cell में क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है। तो कोई ना कोई तो फिर अगेन, जैसा कि माइटोकॉन्ड्रिया के काम कर रहा था कौन, mesosome कर रहा था, वैसे ही क्रोमा क्रो जो हमारे क्या हैं क्लोरोप्लास्ट हैं, उसके लिए भी कोई ना कोई ऐसा स्ट्रक्चर होना चाहिए प्रोकैरियोटिक cell में जो कि उसका काम करे। तो एक और मेम्ब्रेनस एक्सटेंशन होता है, एक और मेम्ब्रेनस एक्सटेंशन होता है कुछ इस तरीके से, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, chromatophore. It is called chromatophore. इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं, पिगमेंट्स। क्या प्रेजेंट होते हैं, पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। It is called chromatophore. और इसमें पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं and it is mainly present in the bacteria which are autotrophic, photosynthetically autotrophic. और फोटोसिंथेटिकली ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया का एग्जाम्पल क्या है भाई, साइनो बैक्टीरिया। क्या एग्जाम्पल है? साइनोबैक्टीरिया। इसको हम लोग ब्लू ग्रीन एल्गी भी बोलते हैं और इसमें क्लोरोफिल लाइक पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं। इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं? क्लोरोफिल लाइक पिगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं जो इसको इनेबल करते हैं, जो कि इसको क्या करते हैं? इनेबल करते हैं to do photosynthetic autotrophic nutrition. तो अभी तक हम लोगों ने बात कर ली दो modifications के जो कि किसके हो रहे थे? सेल मेम्ब्रेन के हो रहे थे। किसके मॉडिफिकेशन से? सेल मेम्ब्रेन के। पहला था mesosome और दूसरा था क्या? Chromatophore. Chromatophore was present in cyanobacteria and mesosome helps in various processes and one of the main process is respiration, aerobic respiration. इसके बाद हम लोग बात करेंगे modifications ऑफ cell वॉल की। अच्छा, कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं वो क्या होते हैं? मोटाइल होते हैं। कैसे होते हैं? मोटाइल होते हैं। मोटाइल का मतलब क्या हुआ? They are able to move. और कुछ बैक्टीरिया क्या होते हैं? Non motile. अब बैक्टीरिया मोटाइल होगा कि नॉन मोटाइल होगा ये डिपेंड करता है प्रेजेंस ऑफ वन स्ट्रक्चर। एक स्ट्रक्चर होता है, अगर उसकी प्रेजेंस है तो बैक्टीरिया मोटाइल होगा, नहीं तो नहीं मोटाइल होगा। और वो स्ट्रक्चर का नाम क्या होता है? फ्लैजिला। फ्लैजिला जो होता है ये cell वॉल का मॉडिफिकेशन है। ये कुछ इस तरीके से आता है, ये ऐसे इस तरीके से फ्लैजिला होता है, इस तरीके से होता है, ठीक है। फ्लैजिला जो होता है it is divided into three parts. इस फ्लैजिला को हम लोग डिवाइड करते हैं कितने पार्ट्स में? तीन पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। जो सबसे बाहर वाला पार्ट जो सरफेस के बाहर आता है उसको हम लोग बोलते हैं फिलामेंट। क्या बोलते हैं? फिलामेंट। फिर ये जो ये ऐसा हुक ऐसा पोर्शन है जो कि सरफेस से बाहर निकला है और ग्लाइकोकैलिक्स तक पहुंचा है, इस पोर्शन को हम लोग बोलते हैं क्या? हुक। क्या बोलते हैं? Hook, because it is a hook like structure. ये हुक लाइक स्ट्रक्चर होता है जो कि इससे अटैच करता है। तो जो बाहर वाला पोर्शन है जो कि किस में हेल्प करता है? मूवमेंट में हेल्प करता है, उसको क्या बोलते हैं? फिलामेंट। और उसके बाद ये हुक जैसा स्ट्रक्चर जो कि इससे अटैचमेंट प्रोवाइड करता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? हुक। और ये जो इसके अंदर होता है कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर होता है जिसमें ये एम्बेडेड होता है अंदर की साइड, इस पूरे स्ट्रक्चर को बोलते हैं बेसल बॉडी। क्या बोलते हैं? Basal body. तो filament, hook and basal body, ये तीनों मिलके क्या बनाते हैं? फ्लैजिला। क्या बनाते हैं? फ्लैजिला बनाते हैं। And this flagella helps the bacteria to move from one place to another. Bacteria अगर एक जगह से दूसरी जगह मूव कर पाता है that is because of the presence of flagella. और ये फ्लैजिला जो होता है ये किन जो तीन चीज़ों से क्या, इसके जो तीन स्ट्रक्चर क्या होते हैं, एक होता है फिलामेंट, एक होता है हुक, एक और एक होता है क्या? Basal body. Filament जो बाहर वाला पार्ट है, हुक क्या है, जो कि ये यहाँ पे सरफेस से बाहर निकला और ऐसे हुक जैसा स्ट्रक्चर है जो कि फिलामेंट को अटैच करता है। किससे? बेसल बॉडी से। किससे अटैच करता है? बेसल बॉडी से। तो ये था हमारा क्या, फ्लैजला। फ्लैजला के अलावा दो और सरफेस स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि बैक्टीरिया में प्रेजेंट होते हैं, जिसमें से एक होता है क्या, पिलाए। एक का नाम होता है पिलाए और दूसरे का नाम होता है क्या, फिम्ब्री। क्या नाम होता है? फिम्ब्री। तो अगर हम लोग सरफेस स्ट्रक्चर्स की बात करें तो तीन सरफेस स्ट्रक्चर्स होते हैं, एक फ्लैजिला होता है, एक पिलाई होता है, एक फिम्ब्री होता है। फ्लैजिला किसमें हेल्प कर रहा था भाई? मोटिलिटी में। किसमें हेल्प कर रहा है? मोटिलिटी में। That is it is enabling the bacteria to move from one place to another. फिर उसके बाद आते हैं पिलाई। पिलाई जो होता है ये बेसिकली आपको एक बैक्टीरिया को दूसरे बैक्टीरिया से अटैच होने में हेल्प करता है। It mainly plays role in reproduction और the transfer of genetic material, ठीक है ना। ये एक बैक्टीरिया को दूसरे बैक्टीरिया से अटैच होने में हेल्प करता है। It does not play any role in motility. Pili जो होता है it does not play any role in motility. Motility में केवल किसका रोल है? फ्लैजिला का ही रोल है। फिर आए फिर अगर फिम्ब्री की बात करें तो ये भी जो होते हैं ये फाइबर्स, ब्रिसल लाइक फाइबर्स होते हैं जो कि इस तरीके से बाहर निकलते हैं सरफेस से, ऐसे ब्रिसल लाइक फाइबर्स होते हैं। And they also helps in the attachment. ये भी किस में हेल्प करते हैं? अटैचमेंट में। किसी भी बैक्टीरिया को किसी सरफेस पे, चाहे वो रॉक्स हों चाहे वो स्ट्रीम्स हों, उसमें अपने आप को अटैच करने में जो हेल्प करता है उसका नाम क्या है? फिम्ब्री। ये फाइबर के होते हैं, फाइबर्स जैसे होते हैं, and they help in the attachment. Attachment में हेल्प करते हैं। पिलाई जो था it is made up of, ये ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होता है, ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर होता है, and it is made up of special proteins. कुछ स्पेशल प्रोटीन्स होते हैं जिससे मिलकर ये बनता है। और ये पिलाई जो होता है it helps the bacteria to attach for the attachment to another bacteria. And fimbriae किस चीज़ से अटैचमेंट में हेल्प कर रहा है? टू the surfaces, चाहे वो हार्ड सर्फेसेस हो चाहे वो स्मूथ सर्फेसेस हो, उसमें अटैच बैक्टीरिया को पकड़ बनाने में, अटैच करने में हेल्प कर रहा है कौन? Fimbriae. So these are three surface structures mainly which are present in bacteria. एक तो था फ्लैजेला। फ्लैजेला जो होता है मोटिलिटी में हेल्प करता है। पिलाई जो होता है it helps in the attachment of the bacteria to another bacteria. And then comes fimbriae जो कि फाइबर लाइक ब्रिसल फाइबर्स होते हैं and they help the bacteria to the attachment to rocks. इसके बाद आप लोगों ने पहले वीडियो लेक्चर में देखा था, अच्छे से डिस्कस किया था उसके बारे में, and that was ribosome. Ribosome एक ऐसा cell ऑर्गेनेल था जो कि which was present in both prokaryotic cell and eukaryotic cell, जो कि दोनों ही टाइप के सेल्स में क्या था, प्रेजेंट था, ठीक है ना। और हमने major differences between the prokaryotic ribosome and eukaryotic ribosome काफ़ी डिटेल में बता दिए थे। तो आपको अगर राइबोसोम्स के बारे में डिटेल में जानना है, प्रोकैरियोटिक राइबोसोम्स के बारे में डिटेल में जानना है, then you can go to see the video lecture one. आप cell the basic unit of life का पहला पार्ट देखिए जाके, उसमें हम लोगों ने हमने जो है काफ़ी डिटेल में इसको डिस्कस किया है।
तो राइबोसोम्स को हम लोग स्किप करेंगे। राइबोसोम्स बेसिकली किस चीज़ में हेल्प करते हैं? They help in the protein synthesis, जो कि आप लोग बाद में बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। अभी हम लोगों को इसके बाद देखना है, राइबोसोम्स के बाद हम लोगों को देखना है, हम लोगों ने सेकेंड वीडियो लेक्चर में देखा था कि एक और स्पेशल चीज़ प्रेजेंट होती है प्रोकैरियोटिक cell में, and they are inclusion bodies. क्या होता है उनका नाम? inclusion bodies. और ये inclusion bodies क्या करती हैं? They help in the storage of material, reserve material का स्टोरेज करने में ये inclusion bodies हेल्प करती हैं। तो अगर हम लोग एग्जाम्पल देखें कुछ inclusion bodies के जो कि bacterial cell में प्रेजेंट होती हैं, तो these inclusion bodies inclusion bodies these inclusion bodies they lie free in the cytoplasm. ये साइटोप्लाज्म में फ्रीली लाई करते हैं, इस तरीके से साइटोप्लाज्म में फ्रीली लाई करते हैं। They are not bounded by any membrane, इनमें कोई भी मेम्ब्रेन प्रेजेंट नहीं होती है। और ये किस चीज़ में हेल्प करते हैं? For the storage of material, different reserve material. इनमें से अगर हम लोग कुछ inclusion bodies की अगर हम लोग बात करें तो उसमें आते हैं क्या? फॉस्फेट ग्रेन्यूल्स, एक और होती है जिसका नाम होता है साइनो फाइसियन ग्रैन्यूल्स, फॉस्फेट ग्रैन्यूल्स हैं, साइनोफाइसियन ग्रैन्यूल्स हैं, और भी अलग अलग ग्रैन्यूल्स इसमें प्रेजेंट होते हैं जो कि हम लोग क्या बोलते हैं, जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, inclusion bodies. एक और इंक्लूजन बॉडी होती है जिसका नाम होता है क्या, गैस वैक्यूल्स। इनको हम लोग क्या बोलते हैं, gas vacuoles. Vacuoles as you all know, vacuoles क्या होते हैं, they are empty spaces. क्या होते हैं, एम्प्टी स्पेसेस। और इसमें दूसरी चीज़ें होती हैं, इसमें साइटोप्लाज्म प्रेजेंट नहीं होता है। तो गैस वैक्यूल में क्या प्रेजेंट होता है, गैस प्रेजेंट होती है, एयर प्रेजेंट होती है। एंड इस तरीके का अगर वैक्यूल है, इस तरीके का अगर वैक्यूल है, बहुत छोटा सा वैक्यूल है मान लो, और उसमें क्या प्रेजेंट है, एयर प्रेजेंट है, गैस प्रेजेंट है, गैस वैक्यूल है, तो ये बैक्टीरिया को हेल्प करता है इन बॉयंसी। किस चीज़ में हेल्प करता है, बॉयंसी, मतलब ये बैक्टीरिया को फ्लोट करने में हेल्प करता है। अगर कोई बैक्टीरिया किसी वाटर बॉडी में प्रेजेंट है और उसको फ्लोट करना है तो ये गैस वैक्यूल्स जो होते हैं, छोटे छोटे inclusion bodies जो होती हैं, ये जो छोटे छोटे गैस के बबल्स होते हैं, they help the bacteria to float on the stream या लेक, पॉन्ड, किसी में भी इसको क्या करता है, बैक्टीरिया को फ्लोट करने में हेल्प करता है। एक और इंक्लूजन बॉडी होती है जिसका नाम होता है ग्लाइकोजन ग्रैन्यूल्स। क्या बोलते हैं उसको हम लोग, ग्लाइकोजन। और ये तो अपने नाम से ही बता रहा है ये क्या स्टोर करेगा भाई, ग्लाइकोजन स्टोर करेगा। So we have seen the different kinds of inclusion bodies which are present in the bacterial cell, and they are phosphate granules, they are cyanophycean granules, they are glycogen granules, and after that we have gas vacuoles. Gas vacuoles किस चीज़ में हेल्प करते हैं भाई, गैस वैक्यूल्स हेल्प करते हैं for a bacteria to a bacteria to फ्लोट फ्लोट करने में, बॉयंसी में हेल्प करते हैं। तो आज के वीडियो में हम लोगों ने cell envelope and its modification को काफ़ी डिटेल में डिस्कस कर लिया है। इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे क्या, eukaryotic cell. In the next video lecture will discuss about the eukaryotic cell. हम लोग अलग अलग यूकैरियोटिक सेल्स को के स्ट्रक्चर्स को एक एक करके देखते जाएंगे और पढ़ते जाएंगे। आज के वीडियो में हम लोगों ने जितना देख लिया है आप उतना पढ़िए, देखिए, जो ना समझ में आए आप हमसे नीचे डाउट्स पूछ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जैसे ही नेक्स्ट वीडियो हमारा आए यूकैरियोटिक सेल्स पे आपको पता चल जाए। और पढ़ते रहिए, बिल्कुल परेशान मत होइए, आराम से सारा सिलेबस कंप्लीट होता जाएगा।